देखिए, बहुत बार हम मार्केट में बैग लेने जाते हैं तो बहुत सुंदर सी बनाई हुई बैग हमें मिलती है। तो हमें लगता है हम घर पर बनाते हैं तो इतनी अच्छी बैग नहीं बनती है, लेकिन मार्केट में बहुत सुंदर बैग मिलती है। ऐसी बैग आप घर पर भी बना सकते हैं। ये हमने ये खण का जो फैब्रिक आता है वो हमारे पास बैग बनाने के बाद छोटा सा ये पीस बचा था, वो हमने लिया है। और ये पेपर कैनवास है, ये नॉर्मली पंद्रह रुपये या बीस रुपये मीटर में आपको मिल जाएगा और अगर होलसेल में लेंगे तो ग्यारह बारह रुपये मीटर भी मिलता है। अभी मैंने ये सिंपल सा ये फैब्रिक है, ये स्टिकी साइड कपड़े की बैक साइड में प्रेस करके ये स्टिक की है, तो ये फैब्रिक सुंदर सा ये प्रेस हो गया। ये प्रेस होने के बाद अगर आपको क्विल्ट करना है तो ऐसे फोम आते हैं, इसकी थिकनेस कम या ज़्यादा आप जैसे आपको चाहिए वैसे आप ले सकते हैं। ऐसे पेपर कैनवास डालने के बाद अगर ये नीचे फोम रखकर आप क्विल्ट करते हैं तो बहुत सुंदर सा क्विल्टिंग हो जाता है। ऐसा आप फोम ले सकते हैं। ये छः एम एम का फोम है। इसके बाद ये रबर शीट आती है, ये भी थिकनेस के ऊपर है, ये जाड़ी पतली आपको जैसे चाहिए वैसे आप ले सकते हैं। ये रबर शीट इसके पीछे ये पेपर कैनवास जोड़ने के बाद इसके पीछे चारों साइड से सिलाई करके ये जोड़ सकते हैं। अगर आप फोम लगाएंगे तो बीच में डिज़ाइन कर, करके इसके ऊपर सिलाई कर सकते हैं, तो ये क्विल्ट हो जाएगा। अभी मैंने ये दो पीसेस साथ में प्रेस करके लिए हैं और ये रबर शीट के दो पीस मैं कट करूंगी और इसके पीछे चारों साइड से सिलाई करके पहले जोड़ दूंगी। देखिए, ऐसे हमने दो पीसेस कटिंग किए और ये रबर शीट हमने ली है, इसके पीछे रखी और हम ऐसे कटिंग करेंगे। बहुत बार कपड़ा प्रेस करते हैं तो श्रिंक होता है, तो प्रेस करने के बाद जो बैग का मेजरमेंट रहेगा वैसा कट कर सकते हैं। देखिए, ऐसे हमने ये दोनों पीस रबर शीट के साथ बनाए हैं और ये बनाने के बाद बेल्ट के लिए हमने दो फैब्रिक के पीसेस लिए, तेरह इंच बाय तीन इंच इसके, इसका पौन इंच का बेल्ट बनेगा। देखिए, सेंटर से एक फोल्ड किया, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड और इसके बीच में डालने के लिए हमने ये थ्री फोर्थ इंचज़ की रबर शीट की छोटी सी स्ट्रिप ली है। ये हम ऐसे इसके बीच में रखेंगे। ये सेंटर का, ये सेंटर का फोल्ड है, उसके बाजू में ये पट्टी रखी, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड और यहाँ और यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने ये दोनों बेल्ट बनाए हैं, बहुत सुंदर ऐसे सॉफ्ट बेल्ट बेल्ट बने हैं। देखिए ये हमने नाइन इंचेस की zippers ली, इसके अंदर हमने रनर डाला। रनर डालने के बाद ये 2.5 इंचेस बाय 1.25 इंचेस, सवा इंच बाय ढाई इंच के ये दो पीसेस हमने लिए। ये फैब्रिक के पीछे ये पेपर कैनवास हमने अटैच किया है और दो अस्तर के पीसेस लिए। ये सीधी साइड इसके ऊपर और ये अस्तर की सीधी साइड इसके पीछे, यहाँ हम सिलाई करेंगे। यहाँ सिलाई होने के बाद ये फैब्रिक और अस्तर ऐसे यहाँ टॉप स्टिच और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करें। यहाँ आप देख सकते हैं बहुत सुंदर फिनिशिंग से ये जॉइंट हो गया। और ये होने के बाद ये दो पीसेस हैं आठ इंच बाय बारह इंच के, उसमें से हम एक पीस लेंगे जो बैक साइड का है और एक फ्रंट साइड का हम साइड में रखते हैं। ये दोनों सेम है। अगर आप फ्रंट साइड में ऐसे एक बॉर्डर लगाते हैं, बैक साइड अगर प्लेन है तो बैक साइड का पार्ट हमें लेना है। देखिए ये हमने डेढ़ इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की है। ये zippers थोड़ी सी बड़ी है, इतनी पाव इंच जितनी दोनों साइड में। अगर यहाँ आप सेंटर का मार्क कर सकते हैं या तो दोनों साइड से सेम छोड़ सकते हैं। अगर आपको सेंटर का मार्क करना है तो यहाँ पर ऐसे सेंटर का मार्क कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ से कटिंग करेंगे। कटिंग होने के बाद एक पार्ट हम साइड में रखते हैं। ये एक पीस लिया बारह इंच बाय ग्यारह इंच, ग्यारह इंच इसकी हाइट है और ये बारह इंच है। रनर की साइड हमने ऐसे रखी और ये हम ऐसे रखेंगे जिप की सीधी साइड फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर और इसके पीछे ये अस्तर की सीधी साइड हम इसके पीछे रखेंगे। ये बारह इंच की साइड है, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की, सिलाई होने के बाद हम ये अस्तर बैक साइड ऐसे करेंगे और यहाँ टॉप स्टिच। देखिए यहाँ हमने टॉप स्टिच किया और ये साइड का जो पाव इंच का पार्ट है वो हम पहले ऐसे कट करेंगे दोनों साइड से ऐसे। और ये होने के बाद ये अस्तर की दूसरी साइड ऊपर की साइड में और इसके ऊपर ये कट किया हुआ पीस। अगर रबर शीट के ऊपर सिलाई नहीं आती है तो अस्तर की साइड में ऐसे सिलाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ सिलाई होने के बाद ये सिलाई ऊपर ही रहेगी, अस्तर नीचे, और ये हम ऐसे ऊपर की साइड में करेंगे इस तरह से और यहाँ टॉप स्टिच। देखिए यहाँ हमने सिलाई की, इसके बाद ये ऐसे यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए ये हमने 12 इंच बाय 8 इंच के दो अस्तर के पीसेस लिए हैं।
और जैसे हमने ये पॉकेट बनाया वैसे ही हम ये एक अस्तर के ऊपर ये पॉकेट बनाएंगे। ये नाइन इंचेस की zippers और ये अस्तर के चार पीसेस लिए हैं। ये ऐसे ऊपर से और नीचे से हम ऐसे जोड़ देंगे। इसमें मैंने zippers अटैच की, लेकिन ये अस्तर के साथ जॉइन मुझे करना था, लेकिन मैं भूल गई। मुझे ऐसा ऐसा ही ये पीस बनाना था, लेकिन ये मैंने इसके साथ साथ सिर्फ ये zippers ही जॉइन की। तो ये जो अस्तर है ये मैं इसके बैक साइड में रखूँगी और चारों साइड से सिलाई करूँगी, तो ये पॉकेट हमारा तैयार हो जाएगा। देखिए ऐसे हमने ये पीस बनाया है और ये बनाने के बाद ये जो दो पीसेस हैं, यहाँ सेंटर का मार्क किया, यहाँ से दो इंच, यहाँ से दो इंच, ऐसे ही इसके ऊपर, और ये दोनों बेल्ट हम ऐसे जोड़ेंगे। देखिए ये हमने बारह इंच की zippers ली और ये सीधी साइड ऐसे हमने रखी। ये प्लेन अस्तर का पीस है, बारह इंच बाय आठ इंच का। अस्तर की सीधी साइड हम ऐसे रखेंगे, इसके पीछे यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की, सिलाई होने के बाद ये अस्तर अंदर की साइड में ऐसे करेंगे, बेल्ट ऊपर रहेगा और यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। देखिए ऐसे हमने यहाँ टॉप स्टिच किया और टॉप स्टिच होने के बाद ये अस्तर ऐसे रखा। ये zippers की दूसरी साइड हम इसके ऊपर रखेंगे और ये दूसरा पीस इसके ऊपर यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की, इसके बाद ऐसे अस्तर और ये फैब्रिक का पीस ऐसे करेंगे, बेल्ट ऊपर रहेगा और यहाँ टॉप स्टिच। देखिए यहाँ टॉप स्टिच होने के बाद ये दोनों बेल्ट एक ही लाइन में हमें रखना है। अगर नहीं है तो ये zippers सेपरेट कीजिए और दोनों को एक लाइन में रखकर यहाँ से रनर डाल सकते हैं। और ये होने के बाद ऐसे ये बैक साइड है और ये फ्रंट साइड है। फ्रंट साइड है तो हम यहाँ से रनर डालेंगे। अगर आप दो रनर डाल रहे हैं तो यहाँ से एक, यहाँ से एक। इसमें मैं एक रनर डालूंगी तो मैं यहाँ से डालूंगी क्योंकि ये फ्रंट साइड है। देखिए ऐसे हमने रनर डाला। रनर डालने के बाद ये दोनों फैब्रिक के पीस, अस्तर के पीस एक एक साइड में, zippers zippers अस्तर के साइड में ऐसे रहेगी। पूरे चारों साइड से हम सिलाई करेंगे। अस्तर के साइड में इतनी space हम छोड़ेंगे, यहाँ से ऐसे यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। Zipper की साइड ऐसे ऐसे रखेंगे। देखिए ऐसे हमने यहाँ इतनी space हमने छोड़ी है। बाकी चारों साइड से हमने सिलाई की। सिलाई होने के बाद यहाँ से ओपन करेंगे और ये बैग हम ऐसे बाहर निकालेंगे।
देखिए ऐसे हमने सीधी साइड की, सीधी साइड करने के बाद ये जो ओपन space है, ओपन space यहाँ से ये कॉर्नर्स अच्छे से बाहर निकालेंगे। देखिए ऐसे, और यहाँ पर भी यहाँ से और यहाँ से यहाँ से, और ये होने के बाद यहाँ पर भी ये दोनों, ये ऐसे अंदर की साइड में फोल्ड ऐसे, और इसके ऊपर टॉप स्टिच। देखिए ऐसे हमने टॉप स्टिच किया। टॉप स्टिच होने के बाद ये अस्तर अंदर की साइड में करते हैं। ऐसे हमने अस्तर अंदर की साइड में किया। बहुत सुंदर सी ये बैग बनी है, जैसे हम मार्केट से ख़रीद के ला, लाते हैं वैसे ही ये आप घर पे बैग बना सकते हैं। अंदर एक zipper का पॉकेट है, बहुत बड़ा है, और बैक साइड में भी एक पॉकेट है।